दूआ दूआ यूज़ विल्कम तो मैं चैनल आज के हमारी रिसीप भी है चीज कॉन सेंडविच तो उसके लिए हमने इधर वेजिटेबस लिये हैं तो सबसे पहले कॉन गाजर कैप्सिकम खीरा ओनियन और टामाटर इस सब को हमने बारी काट के लिया है अर है कि मेने इंग्रेडियाँ इधर में चीज लिया है डेच्ट श्प्रेड यह मार्केट में फीजिली मिल जाता है यह मेने 200 ग्राम का लिया लिया है प्रफिको हम स्टार्ट करते हैं, इधर एक बोल लेना है, बोल में सबसे पहले हम चीज डालेंगे, बाचे डालेंगे, कीरा डालेंगे, इसमें डालेंगे, आप इधर अपनी 1% वेजिटेबस डाल सकते हैं, टमाटर डालेंगे, डालेंगे, सहरा धनिया डालेंगे, आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, आप चाहे तो इसमें एक हरी मिज काट कर भी डाल सकते हैं, थोड़ा ब्लै पेपर डालेंगे, आदा टी स्पून सेंदा नमक डालेंगे, बुगर असपर टेस नमक डालें दो ब्रेट पर थोड़ा सा टॉमेट केचप डालेंगे और चाहे तो इदर ग्रीन चटनी भी लगा सकते हैं कि अब भी वेज़टेबल स्प्रेट करेंगे तो नो ब्रेट पर हमने वेज़टेबल अच्छे से लगा दिया है आपि हम दुसरा ब्रेट स्लाइस लेंगे और उसके उपर हम पीज़जा सास लगाएंगे इस तरह से इसको ब्रेट साइस के उपर रखेंगे इस तरह से इसको भी हम क्रॉसमें कट करेंगे इसके उपर हम थोड़ा गी लगाएंगे आप चाहे तो बटर भी लगा सकते है इस तरह से इसको अभी हम माइक्रोयो में ग्रिल करेंगे इसके लिए हमने माइक्रोयो का हाई रख लिया है उसके उपर हम यही ब्रेट स्लाइस सकेंगे इसको उल्टे साइट में रखा है तो इसके यह साइट में भी हम थोड़ा थोड़ा घी लगाएंगे इस तरह से अभी हम इसको माइक्रोयो में रख देंगे हम माइक्रोयो में रख देते हैं कर देंगे को मैंने दोनों तरफ से ग्रील कर दिया है दो-दो मिनिट के लिए यह दिखिए ना अच्छा दिख रहा है इतना अच्छा गलर आया है आप इसको बच्चों को टिपिंग बॉक्स में या पेक पास में बना के देखा सकते हैं और साथ ही आप मेरी वेज मायनी सेंड्विश पी रेसीपी देख सकते हैं वह भी बहुत ही टेस्टी बनती है और आगर आपको मेरे चलेगी तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए मुझे कमेंट कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए